Central Water Commission ने पहली बार एक FloodWatch App लॉन्च किया है और इसकी मदद से आप देश के किसी भी जगह पर अगर हैं तो आपके आसपास के इलाकों में क्या बाढ़ का कोई खतरा है, नदी में जल का स्तर कितना है, इन सब की जानकारी आपको Real-Time Basis पर मिल सकती है। मेरे साथ चेयरमैन Central Water Commission है। क्या ऑब्जेक्टिव है इसका और क्या फीचर्स अगर आप समझा सकें?
जी जी। बेसिकली अगर हम ये देखें कि आ, हम लोग ऑलरेडी Real-Time Basis के ऊपर अपनी वेबसाइट्स के ऊपर ये इंफॉर्मेशन हम दे रहे हैं। तो बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं हमारे, एनडीएमए, एनडीआरएफ और स्टेट्स एडमिनिस्ट्रेशन, डीएम्स। तो हमारे बत्तीस जो सेंटर्स हैं, there are thirty two centers in the regional offices which are doing this, actively involved and interacting with the DMs, and one central flood control room at Delhi also. तो ये जो ये सारा हमारा जो Flood फोरकास्टिंग नेटवर्क है, वेबसाइट पे तो अवेलेबल है हमारा, साइट्स के थ्रू देख सकते हैं। लेकिन आज की डेट में बहुत सारे लोग जो हैं कंप्यूटर पे लॉगिन करके या उसको नेट के ऊपर देखने में थोड़ी सी रूरल एरिया में या आगे जाएं तो वो थोड़ा सा आउटरीच थोड़ी हमें लगा कि कम है। सो मोबाइल के थ्रू आज की डेट में बहुत सारे हर अब, अब हम सारे ऑपरेशन जो है एक्चुअली सब लोग जो है मोबाइल पे कर रहे हैं, चाहे वो बैंकिंग हो चाहे कुछ भी हो। सो हमें लगा कि मोबाइल ऐसा एप्लीकेशन हो सकता, मोबाइल ऐसी ऐप हो सकती है या ऐसी ऐसी गैजेट हो सकती है कि जिसके साथ हम लोग जुड़ें और एक ऐप बनाएं जिससे हर कोई किसी भी टाइम पे जब उसका दिल हो, जिस भी जगह पे उसके हाथ में मोबाइल हमेशा रहता है, he can watch it and इसको इजीली वॉच कर पाए।
तो इसके प्रोसीजर या Flood Forecasting Station से लिंक्ड है
हमारे आ, हमारी जो ऐप है तीन सौ अठतीस हमारे स्टेशन हैं पूरे इंडिया के, थ्री थ्री एट है और उनसे ये लिंक्ड है डायरेक्टली।
थ्री थ्री एट
तो तीन सौ अठतीस स्टेशनों की आप इस पर पूरी इंफॉर्मेशन और जानकारी आई ओ एस फ़ोन पे भी बहुत ही जल्दी इसको हम उपलब्ध कराने की कोशिश करें।
और जल्दी ही आईओएस और आईफोन पे भी ये उपलब्ध हो। हमसे बात करने के लिए बहुत शुक्रिया।
जी धन्यवाद।
दिल्ली से कानन पात्रा के साथ Himanshu Shekhar, NDTV India.